आगामी लोकसभा चनाव की तयारियां जोरो पर हैं। भाजपा द्वारा लोगों को एक जूट करने के लिए तरह तरह के कारे क्रम भारती जनता पार्टी द्वारा किये जा रहे हैं। पर महाम मंत्री मोहन सिंग विष्ट ने बताया कि पूरे देश में गाउं चलो अभियान के अंतरगत कारे करताओं को विस्तारक के रूप में 24 घंटे के लिए 9 फरवरी से 11 फरवरी तक गाउं में 24 घंटे गाउं में ही प्रवास करना है। जिसमें कारे करता को प्रत्य गाउ में और वार्ड में भीजा जा रहा है। जिसका उर्देश मिशन 2024 है। उन्होंने कहा भार्दी जंटा पार्टी हमेशा चुनावी मोड में रहती है। और हमेशा चुनाव के लिए तियार रहती है। उसी के क्रम में आए सुनते हैं जिला महामंत्री मोहन सिंग विष्ट न में पुर्वास करना है। ऐसी कारेगरता तैयार करते हैं कि वार्ड में भीजने जारी है। जिसका हुदेश से मिशन 2024 है क्या आगे इस तरह के कारेगरम लगातार जारी रहेंगे। वही भाष्पा मीडिया प्रभारी जस्पुर गौरफ प्रजापती ने बताया कि सरकार द्वारा गाउं चलो अभियान का कारेगरम की आगया है। जिसके माध्यम से गाउं गाउं जाकर लोगों की समस्याओं और उनको जो जो सुविधा मेली है उसकी जानकारी लेंगे। और सभी पिरतिस थलो के दर्शन करने का कारेगरम है। योजनाओं से अवगत कराये जाएगा। आए सुनते हैं मीडिया से बाचीत में भाजपा मीडिया प्रभारी गौरफ प्रजापती ने क्या कुछ कहा। इसके मात्यम से हम लोगों की समस्या और उनको जो जो सुमिधाय प्राफ होई है उनके बारे में जनकारी लेंगे। और सब्सक्राइब के दर्सन करने का हमारा एक तारेकम है इस गाहों चलो अभ्यान के तहरत है। साथ ही नए मद्दाताओं को जागरूप करना और सरकार की सरकार के दोरह चलाई जा रही योजनाओं को जनता तक पहुचाना यही हमारा एक मिशेश उत्रेत है। ऐसी हिदेश दुनिया की तमाम अब्डेट्स के लिए देखते रहे समय डिजिटल विडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें।